हलो बच्चों वेलकम टू पीवीर स्टड़ी जैसा कि आपको पता है कि कच्छा 10 की मैथमेटिक्स में आप चैप्टर 12 पढ़ रहे हैं और 12.3 चल रहा है 12.3 में कोश्चन नंबर 12 आज पढ़ेंगे इस इकसर्थाज में टोटल 16 कोश्चन है सारे कोश्चन हम आपको बारी- सकते हो ठीक है चलिए डिस्क्राप्शन जरूर देखना कोश्चन में कह रहा है बच्चों कि आकरती 12.30 में यानि जो फिकर आपको इस्क्रीन पर दिख रहा है ओए सीबी केंद्र ओ और त्रिज्या 3.5 सेंटेमेटर वाले एक वरित्त का चतुर्थांस है यानि क्वाडरें दिखाता हूं लगा इसको समझने के लिए थोड़ा एक चीज समझना ना देखो जैसे यह सरकल होता एक बृत्त ना अगर इसको बावु हम चार भाग में बांट दिए ना अब यह जो है एक बड़ा बृत था एक बड़ा बृत्त था ठीक है यहां पर सेंटर क्या है ओ है मान लो ठीक है समझना अब अगर मैं इसको इसके जैसे दिखाना चाहूं जो आप इधर साइड में देख रहे हो समझना तो यह ऐसे है इसको मिटाओ सब पूरा इसका ध्यान से देखना जो आपका ध्यारील वाला है वह यही चीज है यह आप अभी देख रहा हो ऐसे बंदा यह तो इसको क्या किया इन्होंने एसे 2 मिला दिया सट हमुझे एक बना है नो Sak miss एक वरित्त के जो चार होते हैं कौाड्रेंट उनमें का एक वाग फाग या अझाट देख रहे हो सेड़ेट रीजन ना जा मनें डटडट कर दिया हमें इसका एरिया फाइंड करनी है देखो सिंपल है जो एक वाडरेंट है इतना तिर्भूज वाला इसका चेतरफल अगर हम पूरे क्वाडरेंट के चेतरफल से घटा दें तो हमें इसका मिल जाएगा पहले कोश्चन दख लो पहले चायांकित भाग नहीं पूछा है पहले पूछा का ही छेतरफल पूछा यह बहुत सिंपल है लिखो लिखो जड़ेंगे अप्वाडरेंट इक्वल लिख लिए यहां पर संजो च तुर दांज का चेतरफल क्या होता है देखिए यह बृत का कर देंगे ठीक है यानि ब्रित्त के छेत्रफल का एक बटा चार होगा और ब्रित्त का छेत्रफल पाई आरी स्कॉयर होता है तो हम इसे क्या करेंगे वह अपान फोर इंटू पाई की वैलू 22 अपान सेबन इंटू आर की वैलू 3.5 ठीक है ओके क्लियर अब क्या करोगे अल कर लो इसको सिंपल है चलो भाई सिंपलिफाई करो फट अफट इनको दो से इनको हम सेबन से डिवाइड कर सकता हूं साथ एक कम साथ और यह साथ पचे पैंतिस जीरो पॉइंट पांच आएगा अब देखो इसमें हम एक काम और भी कर सकते हैं जो जो कर सकते है करलो फिर काहे और इनको क्या गोड़ सकते हैं दो दूना चार और यह 11 आ जाएगा अब इनका सबका गुड़ा करो फिर यह कहीं किसी से कटेगा क्या देखो तो भाइए 0.5 इंटु 3.5 इंटु 11 नीचे टू तब को करो फट से देखो क्या आता है कर लोगे ना देखो सिंपल है एक बात बताऊं 0.5 मुझे लग रहा कहीं सकटेगा क्या देखो तो कि यहां इस्टेख बाबू वे क्या चुनो यह साथ एकम साथ न यह साड़े 30 है इसे संजो यह 3.5 है क्या है बाबू यह 3.5 आ यह 35 के तो बिलकुल कुछ भाग के बराबर यह तो यह 3.5, 3.5, 3.5, 3.5, 3.5, 7 होता है अब यह 2.4 हो जाएगा आपका ये 4 आएगा और फिर आपका ये जो आया था ये कहीं नहीं आएगा ठीक है ये इतना आएगा इनका गुड़ा करोगे बाबू ठीक है इनको क्या करोगे मल्टिपल कर लोगे तो ग्यारा पच्छे पच्पन का पांच हाफिल आया पांच ग्यरत यह तैया तीस पांच आरतीस और एक अंग पर दस हमलो बटा चार यह आपका अंसर आजाएगा क्यों नहीं इनको भाग करोगे तो 9.625 संथिंग आएगा सेंटिमेटर का स्कॉयर यह आएगा कि अब कर लोगे भाग तो करी लोगे ना ठीक है तो यह आपका क्वाडरेंट का पूरा पूरा जो बन रहा था तो सब्सक्राइब यहां जो आएव सक्ते हैं तो मैं यहां विल्क सकते हैं च्र Сп क्तुःख सब्सक्राइब कोो सब्सक्राइब पर यह आ गया देखो बिटाब समझो अब लिखोगे शायंकित भाग का छेत्रफल बराबर जातुर्थांस का छेत्रफल माइनस तिरबूच का छेत्रफल यह हो गया लिखो एरिया आफ सेड़ेड रिजन इक्वल एरिया आफ क्वाडरेंट माइनस एरिया आफ ट्राइंगल ओ वी डी ओके तो इसका एरिया क्वाडरेंट का अभी अभी हमने फाइंड किया था 9.625 इसको दूबारा नहीं करना है ठीक है ट्रेंगल अगर हम देखें ओ बीडी इसमें अगर आप चीज गवर करो तो आपको दिया है कुष्चन में जो ओडी है वो दो सेंटीमीटर था या मेटर क्या था यह टू सेंटीमीटर है जो सरकल का जो अरे रेडियस था वो 3.5 था यानि यह हमें 3.5 दिया था तो देखो बटा यह आपका ट्रेंगल बन रहा है समकोंड तिरफुझ बन रहा है राइट रेंगल बन रहा है तो वन अपांटू और बेस इंटू हैट बनेगा न बोलो बनेगा न तो क्या हो जाएगा बीओ इंटू ओडी लिखो वन अपांटू बीओ इंटू ओडी यानि आधार और उंचाई तो कर लो 9.625 मा 9.625 माइनस 3.5 फाइनल में इसे आप सब्ट्रेक करोगे 6.125 आएगा 6.125 सेंटीमेटर का स्कॉयर दिफिज दफाइनल आंसर किसी को कोई डाउट है तो बताओ बच्चों अभी हम आपको एक एक कुश्चन दे रहे हैं आप लोग कलास को जादा फिजादा सेर करिए हम आप कर लिजिए जिसकी लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी और कोई परकार की इंक्वारी नीचे नंबर चलने संपर करिए मिलते हैं नेक्ट क्लास में जैहिन अगर नई बैच आप चाहते हैं और अच्छे से पढ़ना चाहते हैं हमसे डारेक्ट कोश्चन पूछ थैंक्यू